नमस्कार फ्रेंड्स, मैं संतोष पाटिल, Santosh Roofing के यूट्यूब चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसे कि हम रूफ के लिए काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं, उसमें से एक प्रोडक्ट आता है जिसको हम बोलते हैं Shingles. Shingles जो बना रहता है एस्फाल्ट रहते हैं, मतलब जो स्टोन रहते हैं उसको सिरामाइज किया जाता है, और जो बिटुमिन रहता है, नेचुरल बिटुमिन और फाइबर शीट, उससे बना रहता है। जनरली जो Shingles आता है वो आउट ऑफ इंडिया से आता है, क्योंकि अभी तक इंडिया में Shingles बनाने की सिस्टम नहीं है, या फिर हम यहाँ पे मतलब कोई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है नहीं। तो फिर आज हम देखेंगे कि Shingles कैसे इंस्टॉल होता है और उसके फ़ायदे क्या हैं।
तो फाइनली फ्रेंड्स, हम अभी साइट पे आए हैं। यहाँ पे सीमेंट बोर्ड लगाया हुआ है पहले से ही फैब्रिकेशन करके। अभी हम देख रहे देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ी सी धूल है सीमेंट बोर्ड के ऊपर, वो थोड़ी सी क्लीन करनी है। और उसके ऊपर अभी हमें आ, ये जो प्राइमर है वो प्राइमर लगाना है। ये देख सकते हैं बिल्कुल कुछ इस तरीके से हमें प्राइमर लगाना है। प्राइमर को जनरली ब्लैक जापान बोला जाता है या फिर बिटुमिनस प्राइमर बोलते हैं। तो कुछ इस तरीके से हम ब्रश से अप्लाई कर सकते हैं या फिर हम रोलर से अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर हम मेम्ब्रेन लगा रहे हैं या फिर Shingles लगा रहे हैं तो फिर प्राइमर लगाना मस्ट है, ध्यान रखिए कभी भी। फाइनली हमारा ये प्राइमर लगा के हो गया है, ये देख सकते हैं पूरा इसे ब्लैक हो जाएगा पूरा। अभी हम यहाँ पे जो बिटुमिन रोल है वो लगा रहे हैं, जिसको एपीपी मॉडिफाइड मेम्ब्रेन भी बोलते हैं। अभी मेम्ब्रेन रोल यहाँ वहाँ पे बिछा के लिया है और उसके बाद अभी जैसे जैसे हम उसको टॉर्चर से गर्म करेंगे, ये टॉर्चर जो है वो एलपीजी गैस के ऊपर चलता है, कमर्शियल सिलेंडर लेना पड़ेगा हमें। और जैसे ही 180 डिग्री टेम्परेचर हम उसको दे देंगे तो फिर वो आराम से पिघलने लगेगा। 180 डिग्री मिनिमम रहेगा टेम्परेचर। जैसे जैसे पिघलेगा आपको पता चलता रहेगा। और अगर वो बिना गर्म हो गए, हमने हमने वहाँ पे अगर चिपकाने का कोशिश की तो फिर वो चिपकेगा नहीं वहाँ पे। तो बिल्कुल इस तरीके से हमें एक साइड लगा के होने के बाद दूसरी साइड में भी आपको वेल्ड मतलब गर्म करके उसको प्रॉपर तरीके से चिपकाना पड़ेगा। ये देख सकते हैं आप, अगर गर्म सही तरीके से नहीं हुआ है और अगर चिपकाने जा रहे हैं तो फिर वो नहीं चिपकेगा और हो सकता है कि वर्कमैनशिप ख़राब हो जाएगी। यहाँ पे हम देख सकते हैं काफ़ी सारी आग दिख रही है आपको, तो यहाँ पे थोड़ा सा प्रिकॉशन लेके हमें काम करना होता है। एक बार ये पूरा होने के बाद भी उसके जो जो जॉइंट्स है वो भी एक बार चेक किए जाते हैं। ये देख सकते हैं जैसे भी कॉर्नर्स वगैरह जो रहते हैं तो उनको भी प्रॉपर तरीके से हमें वहाँ पे उसको चिपका चिपकाना पड़ेगा।
जैसे कि अभी हम देख रहे हैं जो जॉइंट्स है वो फिर से अभी हम, हमें एक बार वहाँ पे चेक करने, देखिए कुछ इस तरीके से कभी-कभी ओपन रह जाते हैं तो फिर वो पहले सील करके लेने हैं। और बिल्कुल उसके बाद ऊपर की जो लाइन रहेगी, दो मेम्ब्रेन के जो जॉइंट्स रहेंगे करीब तीन इंच ओवरलैप होते हैं, तो फिर वहाँ पे भी आपको कुछ इस तरीके से गर्म करना है। और एक तो जैसे देख सकते हैं आप पॉलिश पतरा है उससे भी आप सील कर सकते हैं उसको, या फिर हमारे पास अगर थापी रहती है तो उससे भी इजीली हम कवर कर सकते हैं। तो उसी की वजह से यहाँ से पानी अंदर जाने के कोई चांसेस रहेंगे नहीं। जनरली हम मेम्ब्रेन ओवरलैप करते हैं तो फिर ध्यान में रखिए कम से कम तीन इंच ओवरलैप होना ज़रूरी है। तीन इंच से अगर कम ओवरलैप हो रहा है तो फिर लीकेज होने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहेंगे। ये देख सकते हैं हाँ भैया हमारे पास Shingles का पैनल है। यहाँ से नीचे का जो पोर्शन है वो दिखने वाला है और उसके ऊपर वाला जो यहाँ से ऊपर तक का जो पोर्शन है एंड तक का, ये जो है वो ओवरलैपिंग है में अंदर जाएगा, तो कुछ इस तरीके से रहेगा। और यहाँ पे ये देखिए थोड़ी सी हाइट वाला है, एक नीचे ये हाइट, ये हाइट है, ऐसे नीचे ऊपर और नीचे उसके हिस्से रहेंगे, स्क्वायर कट रहेंगे वहाँ पे। तो कुछ इस तरीके से Shingles का पैनल आ जाएगा। और अभी वो दिखने में तो एक सिंगल पीस अगर देखेंगे तो इतना कुछ खास नहीं दिखेगा, लेकिन जब हम लगाएंगे तो काफ़ी बढ़िया दिखेगा। ये जब पकड़ते हैं हम तो कुछ इसी तरीके से पकड़ना है। अगर हम उसको बीच में उठा लेते हैं और पकड़ते हैं तो फिर मतलब जैसे फोल्ड हो जाएगा तो वो ख़राब हो जाएगा, ध्यान में रखिए। कभी कुछ इस तरीके से अगर हम उसको पकड़ते हैं तो बीच में वो कट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। हल्का सा ही कट हो जाएगा लेकिन उसका कोई मतलब नहीं रहेगा। तो कभी ऐसा इस तरीके से कभी भी उसको मत पकड़िए। आप देख सकते हैं बीच में थोड़ी सी एक लाइन आ रही है, तो फिर इसके हिसाब से पकड़ेंगे तो फिर वो गलत हो जाएगा। कुछ इस तरीके से पकड़ना पड़ेगा आपको। अभी हम इंस्टॉलेशन के लिए स्टार्ट कर देते हैं। ये देखिए पहली जब लाइन लगानी है तो फिर पहली लाइन एक आधा इंच हमें Shingles बाहर निकाल के प्रिंट करनी होती है, जिसकी वजह से पानी स्लोप के बाहर गिर जाए। ये देख सकते हैं। और इसके बाद थोड़ा सा एक बार पूरे एक लाइन लगा के भी देख लेते हैं कि Shingles कितना बाहर आ रहा है, कैसे वर्क हो रहा है। ये देख सकते हैं। इसके जो जॉइंट्स है वो भी काफ़ी बढ़िया तरीके से जॉइंट्स करने पड़ते हैं। ये देखिए एक लाइन दूरी का भी फ़र्क नहीं है, उसी के हिसाब से एक बार लाइन लगा के ले रहे हैं। ये तो टेम्पररी है, अभी तक इसको जॉइंट किया नहीं है। कुछ इस तरीके से हमें लगाना होता है। जहाँ पे निचला हिस्सा आ जाता है तो फिर वहाँ पे नीचे से ही जॉइन करना होता है। जैसे कि यहाँ पे थोड़ा सा नीचे से आप देख सकते हैं यहाँ पे, ओके। और बिल्कुल कुछ उसी के तरीके से बाकी के भी जॉइंट्स लेने होते हैं।
जो पहला जो पीस है वो कुछ इस तरीके से लगाना होता है। अगर हम हिप स्टार्टर के यहाँ पे लगा रहे हैं, मतलब हिप लाइन जब रहती है तो कुछ इस तरीके से लगाना होता है। और कॉर्नर का जो भी पीस है कुछ इस तरीके से हमें थोड़ा सा मार्किंग करके लेना है और उसके बाद हम उसको कट कर सकते हैं। ये देख लीजिए, उसको एक हल्का सा एक लाइट वाला एक जो कटर रहता है वही लगता है उसमें, बाकी तो कुछ खास चीज़ें ऐसे कटिंग के लिए लगती नहीं है। ये देख सकते हैं, इजीली कट हो जाता है, कोई भी उसको काट सकता है। ये देख सकते हैं, बिल्कुल कुछ इस तरीके से उसका फाइन कटिंग होना बहुत ज़रूरी है। एक बार वो कटिंग हो गया तो फिर उसके आगे वाले जो पीसेस हैं एक देख सकते हैं जहाँ पे जॉइंट हो रहा है, बिल्कुल यहाँ पे ये देखिए नीचे दोनों वाले पीस भी है, नीचे नीचे ही है, ऊपर वाला पीस नहीं है। यहाँ पे अभी नीचे वाला ही पीस आया है तो फिर वहाँ पे भी साइड में उसके जो पीस लगेगा वो भी नीचे वाला ही पीस लगेगा। जो उसके बाजू में जो ओवरलैप वाला है वैसा नहीं लगाना है आपको। ये देख सकते हैं, ये देख सकते हैं, ऐसा ऊपर वाला नहीं, नीचे वाला ही लेना है। ये देख सकते हैं यहाँ पे दोनों ऊपर वाले ही है। तो फिर ये ध्यान में रखिए कभी भी अगर काम कर रहे हैं तो। ये सारे बहुत ही छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो करनी होती है। अगर वो हम नहीं करके लेंगे तो फिर जो Shingles का एक्चुअल लुक है वो इतनी मतलब इतना नहीं आएगा, इतना बढ़िया नहीं आएगा। अभी हम Shingles लगाना चालू कर देंगे यहाँ से। ये देखिए, जहाँ पे भी Shingles लगाना है उसके नीचे का जो मेम्ब्रेन है वो हमें पूरा गर्म करके लेना है, बिल्कुल इस तरीके से। अभी एक दे, एक देख लीजिए यहाँ पे पूरा पिघल रहा है वो। जैसे ही इस, इस लेवल तक वो पिघलेगा तो उसके बाद ही वहाँ का Shingles का पैनल आपको लगाना है और बिल्कुल लाइन दूरी को अलाइन करके ही लगाना है ताकि लाइन दूरी ख़राब ना आए, मतलब लाइन ख़राब ना आए। ये देख सकते हैं। दूसरे जो पीसेस है उसको प्रॉपर तरीके से जॉइन करके ही लगाना है। ये देखिए, पहले से हमने वो एक लाइन लगा के ली थी। वैसे तो कोई इतना ज़रूरी होता नहीं है, लेकिन हम जनरली कुछ रूल्स फॉलो करते हैं साइड पे। ये देखिए, एक बार पूरा पीस गर्म हो जाए तो फिर यहाँ पे ऐसे लगा सकते हैं। तो बिल्कुल कुछ इसी तरीके से हमें Shingles लगाना है, इसमें कोई फ़र्क नहीं रहेगा, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट यही एक सिस्टम है।
ये देख सकते हैं अभी एक साइड में लगा के हो गया है, दूसरी साइड लगाना बाकी है। तो कुछ इस तरीके से दिखेगा। जनरली जो Shingles की जो साइज़ रहती है वो करीब thirty nine inch by fourteen inch के आसपास आती है। ये देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया तरीके से इंस्टॉल हो गया है। ये अभी सेकंड डे में बाकी का इंस्टॉलेशन हुआ है। यहाँ पे अभी रीच बिठाना बाकी है।
कुछ इस तरीके से इंस्टॉल हो जाएगा। उसकी जो लाइन दूरी में पूरी उसके लाइन जो है एकदम परफेक्ट आ गई है। तो ये सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा जब अगर हम काम कर रहे हैं तो। आप ये देख सकते हैं बिल्कुल यहाँ पे ही रिज बैठेगा और उसके बाजू में एक लाइन भी दिख रही है आपको हल्की सी रेड कलर की। तो फिर वो लाइन इसलिए होती है क्योंकि उसके बाजू में ही बिल्कुल रिज बैठेगा लाइन में। अभी इसके लिए पहले से हमें वहाँ पे मेम्ब्रेन लगाना है क्योंकि रिज तो डायरेक्टली चिपकेगी नहीं, तो फिर मेम्ब्रेन को टॉर्च करके हमें वहाँ पे सही तरीके से लगाना है। जनरली मेम्ब्रेन को जो लगा रहे हैं तो फिर रिज की जो साइज़ रहेगी उससे एक इंच कम रहना चाहिए मिनिमम, तो जिसकी वजह से मेम्ब्रेन रिज के बाहर नहीं दिखेगी। तो इसके हिसाब से ही हमें अभी टॉर्च करके लगाना है, बिल्कुल यही सिस्टम होनी चाहिए। जितना मेम्ब्रेन हम गर्म करके लगाएंगे उतना ही वो सही बैठेगा और उसके ऊपर जो आने वाले रिज है वो भी उतनी ही सही बैठेगी। तो फिर जो मेम्ब्रेन हम रिज के यहाँ पे लगा रहे हैं वो काफ़ी अच्छी तरीके से लगानी ज़रूरी है। ये देख सकते हैं बिल्कुल ऐसे ही होनी चाहिए। एक बार पूरा लगाने के बाद कुछ इस तरीके दिखेगा आपको, और उसके बाद अभी हम उसके ऊपर जो रिजेस है वो बिठा सकते हैं। अभी हम मेम्ब्रेन को डायरेक्टली गर्म कर सकते हैं और उसके ऊपर जो रिजेस है जो Shingles से ही काटे जाते हैं, एक सिंगल के पीस में करीब तीन पीस निकलते हैं, तो बिल्कुल कुछ इस तरीके से हम लगा सकते हैं, या फिर अलग से रिज के पीसेस भी अलग से भी मिल जाते हैं तो वो भी लगा सकते हैं, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, दोनों में से कोई भी लगा सकते हैं आप। ये देख सकते हैं आप। तो कुछ इस तरीके से हमारा जो रिज लाइन है तो इस तरीके से लगेगी। ये देख सकते हैं कंप्लीट होने के बाद कुछ इस तरीके से दिखेगी। ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है उसकी लाइन लेवल या फिर उसका फिनिशिंग जो है वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो कुछ इस तरीके से हमारा जो प्रोजेक्ट है वो ऑलमोस्ट फाइनल हो चुका है, अभी आप देख सकते हैं।
Shingles के जनरली फ़ायदे भी काफ़ी ज़्यादा होते हैं। एक तो बहुत ही लाइट वेट है, बहुत ही पतला मटेरियल है, तो फिर काफ़ी लोगों को फ्लैट जो रूफ पसंद आता है तो उसके लिए भी ये सबसे बढ़िया है। जनरली जो Shingles आता है वो डबल टोन में आता है, तो दिखने में भी बहुत खूबसूरत दिखता है, आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया तरीके से। उसकी जो रिजेस रहते हैं जनरली ये सामने से कुछ इस तरीके से काट सकते हैं हम, तो फिर दिखने में वो भी काफ़ी बढ़िया दिखते हैं। और ये देखिए जो शिंगल के पीसेस रहते हैं उसमें से ही काट के जो रिजेस है उसको रिजेस बना सकते हैं और उसको ही लगा सकते हैं। ऐसे कुछ नहीं कि उसके लिए कुछ अलग ही रिजेस लेने पड़ते हैं। वैसे तो आते हैं लेकिन वो तो अपने ऊपर डिपेंड रहता है कि कौन से रिजेस लगाने हैं, ऐसा है।
कुछ इस तरीके से हमारा Shingles का प्रोजेक्ट है कंप्लीट हो गया है।
तो फ्रेंड्स, ये वीडियो था हमारा Shingles installation का। I hope कि आपको अच्छा लगा है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, किसी काम का हो सकता है, तो फिर हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करना मत भूलिए। मैं संतोष पाटिल, Santosh Roofing के यूट्यूब चैनल से। धन्यवाद फ्रेंड्स।